एक के बाद एक बड़े फैसले ले रहे उत्राखंट के युवा मुख्यमंत्री पुशकर सिंग धामी ने एक और बड़ा फैसला लिया है इस बार उन्होंने उत्राखंट में कावड यात्रा को पूरी तरह से प्रतिबंदित कर दिया है लेकिन ये फैसला यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदेतिनात को नागवार गुजरा है क्योंकि योगी आदेतिनात चाहते थे कि कावड यात्रा शुरू हो इसके लिए बकायदा यूपी 25 जुलाई से कावड यात्रा शुरू कर रहा है इधर पुशकर सिंग धामी ने सारे बॉडर सील कर दिये हैं कावड यात्रा नहीं होगी इस फैसले के बाद यूपी और उत्राखंड की सरकार आमने सामने आ गई है देखे इस रिपोर्ट में उत्राखंड में इस बार भी कावड यात्रा नहीं हो सकेगी राज सरकार ने कावड यात्रा 2021 पर प्रतिबंद लगा दिया है जिहां एक हफते तक चले मंधन के बाद आखिरकार पुशकर सरकार ने कावड यात्रा को सगित करने का फैसला ले लिया है CM धामी के स्वेसले के बाद UP और उत्राखंड सरकार आमने सामने आ गई है क्योंकि UP सरकार कावड यात्रा शुरू करने के फैसले से पीछे नहीं हट रही इधर मुख्यमंत्री पुशकर सिंख धामी ने उत्राखंड में कावड यात्रा बैन करने का ऐलान कर दिया है प्राखन में कावड यात्रा प्रतिबंधित करने की बात कहती है। उत्राखन के सीम पुषकर धामी ने कावड यात्रा की सगित कर यूपी के सीम योगी आदितनात को बड़ा जटका दिया है। उत्राखन से कहा है कि वो उत्राखन से समर्में बना कर शरें। लेकिन बड़ा सवाल है कि अगर यूपी में कावड यात्रा शुरू होती है तो कावड ये गंगा जल लेने कैसे उत्राखन आएंगे। क्योंकि उत्राखन सरकार ने कावड यात्रा पर पूर्ण प्रतिबंद लगाते हुए यूपी से जुड़े सभी बॉर्डर स्कील करने का फैस्ता लिया है। हरिद्वार में कावड यात्रा के दौरान हर साल तीन करोड कावड ये जुटते हैं। योगी आदित्यनात के लिए समस्या है। कैमरावेन प्रदीबिस्ट के साथ हेमबर्ट जैभारत टीवी।